Hello everyone, welcome to Navankur Digi Lessons. इस वीडियो में हम माखनलाल चतुर्वेदी जी के जीवन परिचय को पढ़ेंगे। पंडित माखनलाल चतुर्वेदी जी का जन्म 4 अप्रैल अठारह सौ नवासी को मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले के बाबई गांव गांव में हुआ था। क्या हुआ, शिक्षा प्राप्त कर वे क्या बन गए थे, अध्यापक बन गए थे। बाद में गांधी जी के आह्वान आवाहन पर स्वतंत्रता संग्राम आंदोलन में भी ये कूद पड़े। तो ये इन पर क्या था, गांधी जी का एक विशेष प्रभाव था, तो इसलिए इन्होंने क्या किया, गांधी जी के प्रभाव के कारण स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लिया। कई बार इन्होंने जेल की यात्राएं भी यात्राएं की। अब क्या था, स्वतंत्रता आंदोलन में भाग ले रहे हैं तो ये भी स्वाभाविक है कि इन्हें अंग्रेज सरकार ने कई बार जेल में भी डाला। 30 जनवरी उन्नीस सौ चौंसठ को खंडवा में आपका निधन हुआ। अब जो पंडित माखनलाल चतुर्वेदी जी जो थे वो सरल भाषा और ओजपूर्ण भावनाओं के अनूठे हिंदी रचनाकार थे। प्रभा और कर्म जी कर्मवीर जैसे प्रतिष्ठित पत्रों के संपादक के रूप में उन्होंने ब्रिटिश शासन के खिलाफ जोरदार प्रचार किया और नई पीढ़ी से आह्वान किया कि वे गुलामी की जंजीरों को तोड़कर बाहर आएं। और ऐसे मैंने अभी बताया कि इसके लिए उन्हें कई बार जेल भी भेजा गया। तो इनकी प्रमुख रचनाओं को देखते हैं कि इनकी प्रमुख रचनाएं कौन-कौन सी हैं। तो देखिए, इनकी प्रमुख रचनाएं हिम किरीटिनी हुई, हिम तरंगिनी हुई, माता, मरण ज्वार और समर्पण। तो ये इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। भाषा शैली, तो चतुर्वेदी जी के काव्य का मुख्य विषय राष्ट्रीय भावनाओं का प्रचार प्रसार है। क्योंकि ये उस समय के थे जहाँ देश में स्वतंत्रता संग्राम का आंदोलन चल रहा था, अंग्रेजों से देश को मुक्त कराने के लिए बहुत बड़ा आंदोलन चल रहा था। तो इनमें क्या था कि ये राष्ट्रीयता की भावना इन्होंने जन जन तक पहुंचाई। उनकी भाषा शुद्ध व्यवहारिक खड़ी बोली है। उन्होंने अन्य भाषाओं की तत्सम, देशज तथा तद्भव शब्दों का प्रयोग किया है। उनकी भाषा में जहाँ मधुरता है वहीं शैली ओज प्रधान भी है। तो एक तो ये है कि इनकी भाषा शैली बहुत ही उच्च कोटि की रही है और इन्हें उन्नीस सौ तिरपन में हिंदी साहित्य का सबसे बड़ा देव पुरस्कार माखनलाल जी को हिम किरीटनी, जो अभी हमन इनकी रचना पढ़ी, तो उसके लिए इनको दिया गया था।
और उन्नीस सौ चौवन में साहित्य अकादमी पुरस्कार की स्थापना होने पर हिंदी साहित्य के लिए प्रथम पुरस्कार दादा को हिम तरंगिणी के लिए प्रदान किया गया। पुष्प की अभिलाषा, कक्षा पाँच में आपने ये इनकी कविता को पढ़ा होगा। पुष्प चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूथा जाऊँ, ये जो पुष्प की अभिलाषा कविता है ये भी इन्हीं की थी। और अमर राष्ट्र जैसे ओजस्वी रचनाओं की रचयिता इस महाकवि को कृतित्व को सागर विश्वविद्यालय, जिसकी स्थापना किसने की सागर विश्वविद्यालय की? डॉक्टर हरि सिंह गौर ने की थी। तो उन्नीस सौ उनसठ में डी लिट की डी लिट की मानद उपाधि से विभूषित किया। किसने किया था? सागर विश्वविद्यालय ने। अब हिंदी साहित्य में इनका स्थान क्या है? तो राष्ट्रीयता को पुनः जागृत करने वाले कवि के रूप में उनका साहित्य में नाम हमेशा अमर रहेगा। हिंदी साहित्य में आपको भारतीय आत्मा के नाम से जाना जाता है। आपने अपने काव्य में राष्ट्रीयता के साथ अतीत की गौरव गाथा को भी मुखरित किया है। आप एक श्रेष्ठ कवि ही नहीं, एक अच्छे पत्रकार भी थे। आपके द्वारा संपादित कर्मवीर का भारत के स्वतंत्रता संग्राम में महत्वपूर्ण योगदान है। तो पंडित माखनलाल चतुर्वेदी जी एक कवि, उसके साथ साथ एक अच्छे पत्रकार, संपादक भी थे। इन्होंने समस्त देशवासियों में राष्ट्रीयता की भावना का प्रचार प्रसार किया, युवाओं में जोश बढ़ाया। इनकी जो कविताएँ थीं वो हमेशा ओज से ओज गुण से संपन्न रहीं। उन, इनकी कविताओं में वीर रस की प्रधानता रही है। तो ये था किसका? पंडित माखनलाल चतुर्वेदी जी का जीवन परिचय। इनकी रचनाएँ, जन्म, मृत्यु हमने सभी के बारे में पढ़ा। आप इसको हिंदी व्याकरण की कॉपी में नोट कीजिए। इससे अगली वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। इस वीडियो में बस इतना ही। टिल then take care. अगली वीडियो में मिलते हैं हम। Till then take care. Thanks for watching.